hindi भाषा के अंदर तरह तरह के मुहावरे और लोकोक्तियों का प्रयोग मानव जीवन के अंदर वाक्य के रूप में होता रहता है। और आज का हमारा मुहावरा या लोकोक्ति है का वर्षा जब कृषि सुखाने। यानी आज हम इस वीडियो के अंदर का वर्षा जब कृषि सुखाने मुहावरे या लोकोक्ति के अर्थ व इसके vakya prayog के बारे में बड़े ही विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि का वर्षा जब कृषि सुखाने मुहावरे या लोकोक्ति का अर्थ क्या होता है। यानी इस मुहावरे या लोकोक्ति का अर्थ होता है समय बीत जाने पर मदद बेकार है। दोस्तों, किसान अपने खेत में खेती करता है जिसके लिए उसे पानी की सख्त जरूरत रहती है और वह पानी किसान को वर्षा से प्राप्त होता है। जब वर्षा समय पर होती रहती है तब किसान के लिए वह बहुत ही फायदेमंद होगी क्योंकि उसकी फसल अच्छी बनेगी। मगर जब वर्षा समय बीत जाने के बाद होती है, यानी जब फसल पूरी तरह से नष्ट हो जाती है उसके बाद में वर्षा होती है, तो उस वर्षा का किसान को कोई भी फायदा नहीं होता, यानी वह वर्षा उसके लिए बेकार होती है। इसी तरह से मानव के जीवन में भी कुछ कार्य ऐसे होते हैं जिसके लिए उसे किसी दूसरे की मदद चाहिए होती है। जिस तरह से किसान को वर्षा की मदद चाहिए, मगर जब इस तरह के कार्यों के लिए किसी समय पर मदद नहीं मिलती है और समय बीत जाने पर मदद मिलती है तब वह मदद भी कोई काम की नहीं होती। मगर समय बीत जाने पर मदद जब मिलती है तब इस मुहावरे का प्रयोग किया जाता है और कहा जाता है कि का वर्षा जब कृषि सुखाने। का वर्षा जब कृषि सुखाने मुहावरे या लोकोक्ति का vakya prayog। पहला vakya prayog, जितने दिनों तक रामू की पत्नी बीमार थी तब रामू की किसी ने मदद नहीं की और पत्नी के मर जाने पर रामू की मदद करने वाले भी मिल गए। सच है का वर्षा जब कृषि सुखाने। दूसरा vakya prayog, घर पर कर्जा होने से जब घर बिकने लगा तब मैंने लोगों से बहुत मदद मांगी पर किसी ने मदद नहीं की और घर बिक जाने पर किसी ने आकर मुझे पैसे दे दिए। यही है का वर्षा जब कृषि सुखाने।
तीसरा vakya prayog, रामलाल को भरे बाजार में डाकुओं ने लूट लिया, तब रामलाल बहुत चिल्ला रहा था पर कोई उसकी मदद करने के लिए नहीं आया। और जब डाकू वहां से फरार हो गए तब पुलिस उसके पास आ गई। तब रामलाल ने कहा, का वर्षा जब कृषि सुखाने। चौथा vakya prayog, इस बार तो समय पर वर्षा की भी मदद नहीं मिली, जिसके कारण से गांव के लोगों की सारी फसल नष्ट हो गई। मगर फसल नष्ट हो जाने पर बहुत दिनों तक वर्षा होती रही, यह तो वही बात हो गई का वर्षा जब कृषि सुखाने। पांचवा vakya prayog, कुलदीप ने मेरी मदद तो की थी पर समय बीत जाने पर यही है क्या वर्षा जब कृषि सुखाने। छठा vakya prayog, बेटे की पढ़ाई के लिए आज ही विद्यालय में फीस जमा करवानी थी, परंतु मेरे पास पैसे न होने के कारण से मैंने आपसे भी मदद मांगी तो आपने भी इनकार कर दिया और अगले दिन पैसे दे रहे हो, सच है का वर्षा जब कृषि सुखाने। दोस्तों, इस तरह से का वर्षा जब कृषि सुखाने मुहावरे या लोकोक्ति का vakya prayog किया जाता है। अगर आप इस मुहावरे या लोकोक्ति के बारे में किसी भी तरह का प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आप अपना प्रश्न कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप विभिन्न तरह के मुहावरे व लोकोक्तियों के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि अगले विभिन्न तरह के वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके और आप अनेक तरह के मुहावरे व लोकोक्तियों के बारे में ज्ञान हासिल कर सकें। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।